नेक्स्ट क्वेश्चन 2003 का सवाल है। Question says when a long spring is stretched by 2 centimetre its potential energy is U. If the spring is stretched by 10 centimeter, then the potential energy stored in it will be U के टर्म में हमें आंसर देना है। हमारे ऑप्शन है यू बाय फाइव या फिर फाइव यू या फिर टेन यू या फिर ट्वेंटी फाइव यू। सिंपल सवाल है। सवाल कुछ इस प्रकार है कि ये आपका स्प्रिंग है, इस स्प्रिंग को हमने खींचा दो सेंटीमीटर, तो आपकी पोटेंशियल एनर्जी स्टोर हुई यू। uh, इस यू को हम लिख सकते हैं this will be equal to half into K multiplied by two का स्क्वायर। टू को हम यहाँ पे सेंटीमीटर में ही लिख रहे हैं बिकॉज ये रेशो का सवाल है, सेंटीमीटर स्क्वायर और दूसरे वाले का भी सेंटीमीटर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट इसी स्प्रिंग को हमने, ये जो आपकी स्प्रिंग है, इस स्प्रिंग को अब हमने खींचा इस बार दस सेंटीमीटर। सवाल ये है कि इस बार पोटेंशियल एनर्जी कितनी होएगी, तो इसको हम लिख सकते हैं this will be half K multiplied by ten का स्क्वायर। इन दोनों को अगर हम डिवाइड कर देंगे so U two divide by U will be equal to half K ten का square divide by half K two का स्क्वायर। सो टेन का स्क्वायर ऊपर हंड्रेड बन जाएगा, नीचे हो जाएगा टू का स्क्वायर यानी कि four, which implies U two will be equal to twenty five U. तो आपकी जो सेकंड केस में पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू आई that will be twenty five times the first one. So इस, uh, उस बेसिस पे हम कह सकते हैं कि option number D would be the correct answer.